एक्सीडेंट बहुत भारी था, गहरे खड्डे में गाड़ी चली गई थी। लोगों के आशीर्वाद से, गरीब लोगों के आशीर्वाद से, जनता के आशीर्वाद से मैं बच गया। और आप सब भाइयों का मैं धन्यवाद करता हूँ कि सारे ज़िले के लोग यहाँ मिलने आए और सारे पत्रकार भाई पूरे ज़िले के आज मेरे को संभालने आए। आप सबका मैं धन्यवाद करता हूँ।
आप देख रहे हैं ओके न्यूज़ हरियाणा और मैं हूं सतेन्द्र यादव। हमें अभी जानकारी मिली है कि कल सुबह अटेली के पूर्व विधायक naresh Yadav का जो है एक्सीडेंट हो गया था, उनकी गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। आइए हम उनसे बातचीत करते हैं कैसे क्या कुछ हुआ था। कैमरामैन साहब आप आएंगे। हाँ
कौन है? नरेश। फिर
नेताजी, कैसे क्या कुछ हुआ था?
बस ये गाड़ी लेकर के हम आ रहे थे और जो है एक डंपर आगे से आ रहा था, एक डंपर को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था। तो अपनी गाड़ी जो है ना उस डंपर से बचाने के लिए जैसे ही लेफ्ट की तरफ की तो लेफ्ट में जो है ऊंचाई तक रेत बिल्कुल ही नहीं था, जगह ही नहीं थी, सीधा ही गाड़ी दस दस पंद्रह फुट आगे चली।
जी, यानी जो सड़क सड़क का जो निर्माण हुआ है उसमें साइड में जो रेत होता है, मिट्टी जो होती है, वो ठीक से नहीं लगाई गई, इसलिए ये कारण है।
नई सड़क जो सड़क बनी है ये पूरा अटेली कनीना रोड है, कुछ तो बारिश की वजह से कट भी गई, कुछ पहले से ही सड़क की लेवलिंग मिट्टी के साथ नहीं की गई, इसलिए आए दिन गाड़ियाँ पलट रही है।
जी
परसों भी मास्टर के पास पूरा ट्रक ही पलट गया था मेरे खेतों में। तो आए दिन ये हो रहा है। तो इसमें मेरी प्रशासन से, सरकार से मांग है, चलो मैं बच गया लेकिन आए दिन एक्सीडेंट हो रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी इन सड़कों के साथ साथ पूरा मिट्टी वगैरह डाल करके पूरा मजबूत निर्माण किया जाए, जिससे आइंदा एक्सीडेंट ना हो।
ठीक है, धन्यवाद नेताजी। तो ये थे हमारे साथ अटेली के पूर्व विधायक naresh Yadav जी, जिनका कल एक्सीडेंट हो गया था, दुर्घटना इनके साथ हो गई थी, लेकिन अच्छी बात ये रही कि ये बाल बाल जो है बच गए हैं। और इनकी मांग है प्रशासन से कि जल्द से जल्द जो सड़कों के आसपास जो मिट्टी या गड्ढे बने हुए हैं इनको ठीक करवाया जाए, मिट्टी डलवाई जाए और इनको आगे जो है सुधारीकरण किया जाए। खबर नहीं सच के लिए आप देखते रहिए ओके न्यूज़ हरियाणा। नमस्कार।